धनीय का पानी करेगा शुगर लेवल को कंचोल डाइबटीस हो जाएगी जड़ से खत्म आज हम आपके लिए एक ऐसा अचूक मंत्र लेकर आये हैं जो आपके डाइबटीस को जड़ से खत्म करतेगा भारते पकवान बगेर मसाले के पूरे नहीं हो पाते आपने ये तो सुना होगा कि ज्यादा मसाले सिहत के लिए हानिकारक होते हैं लेकिन क्या आपने ये कभी सुना है कि मसाले आपके लिए जीवन दाई भी हो सकते हैं शुगर एक ऐसी बिमारी है जो मानब शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता को धीरे धीरे कम या फिर खत्म कर दीती है महें कहा ये भी जा सकता है कि कई मामलों में ये बिमारी जानलेवा भी हो सकती है लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने घर पर रहकर कुछ आसान उपायों से दाइबेटीज को कंट्रोल कर सकते हैं धनिया भारतिय पकवानों का एक अनिवार्य हिस्सा है धनिया जिसे सिलेंट्रो या चीनी अजमोध भी कहा जाता है हर परिवार के खाने में इस इस्तिमाल किया जाता है इस पौधे के सभी हिस्सों यानि की पत्तियों से लेकर बीज तक खादे पतार्थ है और विबिन वैच्विक पकवानों में उप्योग किये जाते हैं क्या आप जानते हैं कि धनिया मारव जाति के लिए पहचाने जाने वाले सबसे पुराने मसालों में से एक हैं। साथी हम इसका इस्तिमाल कर बेमारियों को ठीक करने के लिए भी कर सकते हैं। हमारे भोजन में अपना खास टीस्ट देने के अलावा धनिया कई तरह से स्वास्त लाब भी देता है एक आयरुवेटिक नुस्का होने के साथ धनिये के बीज और पत्तिया एंटी इंफ्लमेटरी और जिवानु रोधी गुडों से भरपूर है अध्यनों से पता चलता है कि ये कॉलेस्ट्रॉल को कंच्रोल करते हैं भूप को तेज़त करते हैं और पाचन में इस्तुधार कर सकते हैं इतना ही नहीं धनिये के बीज किसी ऐसे व्यक्ति के लिए एक अध्कृष्ट विकल्प है जो डायबिटीस के रोकी है धनिये का पानी ब्लड शुकर के लेवल को कंच्रोल करता है कैसे ये हम आपको बताते हैं एक रिसर्च के मताबिक ये पाया गया है कि धनिये के बीज में कुछ योगिक होते हैं जो ब्लड में आने पर इंसुलिन डिस्चार्जिंग और इंसुलिन का उत्पादन करते हैं जोससे आपके ब्लड ग्लूकोस के लेवल को कंच्रोल करने में मदद मिलती हैं दाइबिटीस के लिए कैसे बनाए धनिये का पानी 10 ग्राम साबुद धनिया ले अब धनिये को 2 लीटर पानी में फिको दें इसे रात भर के लिए धक कर रखते हैं सुबह इसका पानी निकालने और इससे पानी को खाली पेट पीएं आप पूरे दिन भी इससे पानी को थोड़ा थोड़ा करकर पी सकते हैं इस पानी को पीने से धीरे धीरे आपका ब्लड शुगर लेवर कंच्रोल रहेगा साथ ही आपकी डाइबिटीस भी खत्म होने लगेगी हेल्ट से जुड़े ऐसे सब भी अपडेट्स के लिए देखते रहें एनन हेल्ट